आपको नमस्कार और आज मैं आपको बताने वाला हूँ मार्शाल आर्ट्स का एक इतना बहतरीन टॉपिक जो अगर आपने समझ लिया और सीख लिया तो वो आपकी प्रैक्टिस को धुगना कर देगा और आपकी स्ट्रेंद्ध को भी धुगना कर देगा जी हाँ मैं आज और अपनी best performance दे सकते हैं martial arts के लिए आज इस वीडियो में आपको क्लियर करके बताऊँगा कि आपके लिए best time कौन सा है जी हाँ इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि best practice करने का समय कौन सा है जिस समय आप अपनी बहतरी peak performance दे सकते हैं मैं आपको बता दूँ ये depend करता है कि आप करते क्या हैं देखिए अगर मैं आपसे ये कह दूँ मैं ये जानने आए कि मैं सिर्फ ये कहने बाला हूँ कि आपको सिर्फ सुभई करना चाहिए सामको करना चाहिए best results जो है सुभई मिलते हैं मैं इसमें एक time ऐसा बताऊँगा आपको जिसमें आपको सबसे ज़्यादा results मिलेगे और दूसरा जो time है वो आपके उपर depend करता है depend करता है कि आपके अंदर martial arts सीखने की अर्ज कितनी है क्योंकि जिसके अंदर अर्ज होती है वो पूरे दिन practice करता है 8-8 गंटे practice करता है मैं आपको बता दो मैंने अपना martial arts career start किया था तो सुभई 3 गंटे practice करने के बाद मैं college में भी बैठके ऐसे हाथ घुमाता रहता था ऐसे punch करता रहता practice तो पूरे दिन ही चलती है practice तो पूरे दिन ही चलती है और मैं आपको बता दूँ यह depend आपकी job पे भी करता है क्योंकि हर कोई student नहीं है कोई job भी करता है किसी के कोई और job है किसी के पास कोई और time है देखिए martial arts करने का कोई भी निर्धारित समय नहीं है बशरते आपने बहतरीन bomb up किया हो क्योंकि जब आप बहतरीन bomb up करेंगे तो martial arts खुद बाकुद अच्छी करेंगे देखिए वैसे अगर सबसे perfect time की बात करूँ तो वो होता है सुबह 5 बजे से लेके 8 बजे तक इसलिए क्योंकि यह morning होता है morning में बहुत ज़्यादा body heat नहीं करती है तो उससे आप बहतरीन practice कर पाते हैं ब्रीधिंग बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाती है और सुबह उठने का एक routine भी होता है जिससे आप अपने 4 से 5 गंटे और उके according बचा लेते हैं लेकिन यह rule सब पे follow नहीं होता है अगर आपके पास सुबह टाइम है फिर तो आप जरूर करें martial arts की practice सुबह लेकिन अगर आपके पास समय नहीं है आप कोई teacher है या फिर आप किसी दूसरे fields में job करते हैं आप business man है लेकिन martial arts करना चाहते हैं तो आप किसी भी समय कर सकते हैं बसरते आप एक बहतरीन bomb up किये हो क्योंकि bomb up जो होता है वो martial arts normal दुनिया से martial arts की दुनिया का एक pull होता है जितनी बहतरीन आप bomb up करेंगे उतना ही बहतर आपको interest मिलेगा तो कभी भी आप practice करें चाहें दुपैर हो शाम हो आदी रात हो उससे पहले 20 मिनट का bomb up करिए और practice में कोई भी difference नहीं आएगा आप कित सुभै साड़े 9 बजे देता रहूंगा नमस्कार